हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा लेक्चर है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज हम लोग बात करने वाले हैं genetic disorders के बारे में। तो सबसे पहली बात आपको ये जाननी होगी कि genetic disorders से रिलेटेड एक क्वेश्चन हर बार आना ही आना है। कोई भी एग्ज़ाम आज तक ऐसा नहीं हुआ जिसमें genetic disorder से क्वेश्चन नहीं आया हो। चाहे आप AIIMS की बात कर लें, चाहे आप बात कर लें NEET की, कभी भी ऐसा नहीं हो सकता है कि इस टॉपिक से क्वेश्चन आए। ये टॉपिक एकदम मस्त है कि इससे क्वेश्चन आना ही आना है, पहली बात। दूसरी बात, ये टॉपिक एकदम ईजी है, इस टॉपिक से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं और वो क्वेश्चंस गलत आप नहीं कर सकते, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। इस टॉपिक से जो भी क्वेश्चन आएगा वो इतना आसान आएगा कि आप उसे कभी गलत नहीं कर पाओगे। बात समझ में आ रही है? तो genetic disorders, तो सबसे पहली बात हमें समझनी होगी कि जो genetic disorders होते हैं, नाम से ही क्लियर है कि कुछ जीन्स में हमारे डिफेक्ट होगा। जो हमने चैप्टर पढ़ रखा है प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस में, हमने डिटेल में बात की हुई है कि क्या जीन्स होते हैं, क्या क्रोमोसोम्स होते हैं। तो जीन्स में किसी भी तरह की अगर दिक्कत आएगी तो उनकी वजह से कुछ disorders होंगे और उनको हम बोलेंगे genetic disorder. अब ये जो genetic disorder होते हैं ये दो तरीके से काम करते हैं। पहला, वैसा डिसऑर्डर जो कि मेंडल्स के लॉ को फॉलो करें। मेंडल ने एक पर्टिकुलर लॉ दिया था, मेंडल का एक इनहेरिटेंस का पैटर्न था, हमने पढ़ रखा है, law of dominant, law of independent assortment, ये सब सब हमने पढ़ रखा है। तो मेंडल्स के लॉ को जो फॉलो करे, ऐसा genetic disorder जो मेंडल्स के लॉ को फॉलो करे उसे हम बोलते हैं Mendel's, Mendel's disorder, Mendelian, Mendelian disorders. बात समझ में आई? और वहीं दूसरा जो कि मेंडल्स के लॉ को फॉलो ना करते हुए वो सीधे chromosome के लेवल से हो, उसको अपन बोलेंगे chromosomal disorders. तो बात समझ में आ गई। genetic disorders को डिवाइड किया हमने दो हेडिंग में, एक हुआ mendelian disorder और एक हुआ chromosomal disorder. तो अब mendelian disorders पढ़ने से पहले थोड़ा सा हम लोग पेडिग्री के बारे में जान लें। देखो पेडिग्री में सबको पता होगा होता क्या है, लेकिन पेडिग्री में कुछ कुछ चीज़ें जान लो। ये बॉक्स अगर बना दिया आपने तो ये सिंबलाइज करता है मेल को, ये गोल बस आपने एक सर्कल बना दिया, ये सिंबलाइज करता है फीमेल को। ना गोल और ना ही स्क्वायर, अगर आपने ऐसा रोम्बस टाइप का बना दिया तो ये सिग्निफाई क्या करता है, सेक्स अनस्पेसिफाइड, इसका सेक्स हमें पता नहीं है। अगर डार्क कलर से कभी भी कुछ भी मेंशन किया हुआ है तो ये समझिए ये अफेक्टेड इंडिविजुअल है, इनको डिजीज़ है। बात समझ में आई? अगर मेल और फीमेल के बीच में एक लाइन ऐसी बनी हुई हो उसे हम बोलेंगे मेटिंग, दोनों में मेटिंग हुआ। अगर दो लाइन बनी हो यानी कि मेटिंग हुई लेकिन क्लोज रिलेटिव्स के बीच में हुई, रिलेटिव्स के बीच में हुई इसीलिए दो लाइन। बात समझ में आई? और ये एक पूरा पेडिग्री एनालिसिस बना हुआ है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, समझ जाओगे अब तुम लोग। अब इस mendelian disorders को अगर हम देखेंगे तो ब्रॉडली जो mendelian disorders हैं ये प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस जो मेंडल ने दिए थे उनको फॉलो करता है। तो इसके एग्जाम्पल होते हैं hemophilia, cystic fibrosis, sickle cell anemia, colour blindness, phenylketonuria, thalessemia, ये सारे इसके एग्जाम्पल हैं और एकदम गलत कर नहीं सकते हो किसी भी कीमत पे। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको याद ये रखना है सबसे इंपॉर्टेंट आपको बात याद ये रखना है कि जो भी डिसऑर्डर्स होंगे मेंडेलियन, वो एक पर्टिकुलर इनहेरिटेंस पैटर्न को फॉलो करेंगे, और अगर वो पर्टिकुलर इनहेरिटेंस पैटर्न को फॉलो करेंगे तो आपको अगर पता है कि ये कौन से पैटर्न में ये डिजीज़ हो रही है तो आपको पता चल जाएगा कि इसके बच्चे को ये डिजीज़ हो सकती है या नहीं। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये पता रखना कि ये कौन सा इनहेरिटेंस पैटर्न को फॉलो करता है। जैसे कभी भी आपके पास कोई डिजीज़ आए, जैसे मान लो एक ये डिजीज़ है, ये कोई एक डिजीज़ है, ये रेड कलर से जो बना हुआ है इसको डिजीज़ है, है ना। अब ध्यान से देखो, मैं बताता हूँ आपको पेडिग्री देख के कैसे बताना है कि ये कौन सी डिजीज़ है। तो देखो पेडिग्री को ध्यान से देखना, कुछ कुछ प्रिंसिपल्स जो मैं बता रहा हूँ उसको देखो, उसको ध्यान में रखना। पहला चीज़ ये देखो कि क्या सिर्फ मेल अफेक्टेड है या सिर्फ फीमेल अफेक्टेड है। पहला लाइन क्या देखना आपने, क्या सिर्फ मेल अफेक्टेड है या क्या सिर्फ फीमेल अफेक्टेड है। यानी कि इससे आपको ये आइडिया लग जाएगा कि ये डिजीज़ का सेक्स क्रोमोसोम से लेना देना है या नहीं है। बात समझ रहे हो? अगर सिर्फ मेल अफेक्ट होंगे तो आपको पता चल जाएगा यार ये कहीं ना कहीं इसका कोई ना कोई सेक्स का भी लेना देना है, तो उसको हम बोलते हैं सेक्स लिंक्ड डिजीज़। वो डिजीज़ जिसमें सेक्स क्रोमोसोम्स का रोल आएगा उसको हम बोलेंगे सेक्स लिंक्ड डिजीज़। वहीं दूसरी तरफ वो डिजीज़ जिनमें सेक्स क्रोमोसोम्स का रोल नहीं आएगा तो उसको हम लोग बोलेंगे ऑटोसोमल डिजीज़। हमने पढ़ रखा है ये दो क्रोमोसोम, जो भी क्रोमोसोम्स हमारे होते हैं उनको हम दो हेडिंग में डिवाइड करते हैं, एक, एक होता है हमारा ऑटोसोम, दूसरा होता है सेक्स क्रोमोसोम। तो अब इस डायग्राम को ध्यान से देखो, बहुत सिंपल डायग्राम है। इस डायग्राम को ध्यान से देखो, क्या सिर्फ मेल अफेक्ट हो रहे हैं, ऐसा है क्या इस डायग्राम में? तो पहले ही देखो, पहला ही फीमेल अफेक्टेड है, फिर मेल अफेक्टेड है, फिर फीमेल अफेक्टेड है, फिर फीमेल अफेक्टेड है। तो ये तो बात क्लियर है कि इसमें दोनों अफेक्ट हो रहे हैं। तो क्या ये सेक्स लिंक्ड डिजीज़ होगी? जल्दी बताओ, मैं वेट कर रहा हूँ तुम्हारे आंसर के लिए। क्या ये सेक्स लिंक्ड डिजीज़ होगी? नहीं होगी। ये कैसा डिजीज़ होगा? ऑटोसोमल। ये तो क्लियर हो गया। अब ये ऑटोसोमल डोमिनेंट है या रिसेसिव है ये पता करना है। तो याद करो हमने पढ़ा था डोमिनेंट डिजीज, डोमिनेंट ट्रेट वो होता है जो एफ वन जनरेशन में अपीयर करे। हमने पढ़ा था जो एफ वन जनरेशन में भी अपीयर कर रहा था, एफ टू में भी अपीयर कर रहा था, याद है ना? डोमिनेंट डिजीज हम, डोमिनेंट ट्रेट हमने पढ़ा था जो एफ वन में भी अपीयर कर रहा था, एफ टू में भी अपीयर कर रहा था। यानी वो डिजीज जो, वो डिजीज जो ऑल्टरनेट जनरेशन में हो रहा है, यानी एफ वन में भी हो रहा है और एफ टू में भी हो रहा है, वो डोमिनेंट बोल दूं मैं उसको तो कोई दिक्कत। अब इस डायग्राम को देखो, ये इसमें भी हो रहा है, अगले जनरेशन में भी हो रहा है, उसके अगले जनरेशन में भी हो रहा है। बात समझ में आ रही है? बात समझ रहे हो? जैसे इसके अगले जनरेशन में भी हो रहा है, तो कहने का मतलब यह है कि वो डिजीज़ जो एडजेसेंट या कॉरस्पॉन्डिंग जो आ, क्या बोलते हैं उसको, जनरेशन है उसमें हो रहा है, जो एडजेसेंट कंसेक्यूटिव जनरेशन में जो डिजीज़ हो रहा है उसको हम बोलेंगे डोमिनेंट। क्या बोलेंगे? डोमिनेंट। क्यों बोलेंगे डोमिनेंट पता है हमें, क्योंकि डोमिनेंट रेट जो है वो, वो क्या होते हैं एक साथ, मतलब अगर उसके फादर को है तो उसके बच्चे को भी होने का चांस है, तभी तो वो डोमिनेंट है। बात समझ रहे हो? वहीं दूसरी तरफ होता है रिसेसिव। रिसेसिव ऐसा डिजीज़ होगा जो एफ वन में तो अपीयर नहीं करेगा, सीधे एफ टू में अपीयर करेगा। बात समझे? यानी उसके दादा को होगा, उसके बाद उसके पोता को होगा, बीच में किसी को नहीं होगा। बात क्लियर है? अब इस डायग्राम को देखो, इस डायग्राम को देखो, इसे कोई डिजीज़ है, इसे ऊपर ये जो पेरेंट है इसको कोई डिजीज़ है? कोई डिजीज़ नहीं है। इस वाले जनरेशन में कोई डिजीज़ नहीं है, लेकिन इस जनरेशन में डिजीज़ आ गई है ना। और फिर देखो इसको भी कोई डिजीज़ नहीं है, इसको भी कोई डिजीज़ नहीं है, फिर भी इसके बच्चे को डिजीज़ हो गया। कहने का मतलब है इसमें कोई भी जो कंसेक्यूटिव जनरेशन है उसमें डिजीज़ नहीं हो रहा है। ध्यान से देखो, ये इसका मदर, ये इसका फादर, और मदर फादर दोनों को नहीं है लेकिन उसके लड़के को हो गया। बात समझ में आ रही है? यहाँ ना मदर को है ना फादर को है, फिर भी उसे लड़के और लड़की दोनों को हो गया। तो वही पैटर्न अपना चलेगा इसमें भी कि सबसे पहले ये सेक्स लिंक्ड है कि नहीं, तो हमें पता करना सेक्स लिंक के लिए क्या करेंगे कि क्या ये डिजीज़ सिर्फ मेल में हो रहा है या क्या ये डिजीज़ सिर्फ फीमेल हो रहा है। तो ये डिजीज़ हम देख रहे हैं कि मेल में भी हो रहा है और फीमेल में भी हो रहा है, सब में हो रहा है ये। तो ये ऑटोसोमल हुआ। अब ये डोमिनेंट है या रिसेसिव, तो ये जो है एडजेसेंट जनरेशन में नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है मतलब हो गया ये रिसेसिव। तो अब देखो ये जो एक का एग्जाम्पल है autosomal डोमिनेंट का है, एग्जाम्पल हो गया मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी, और ये आपका एग्जाम्पल हो गया autosomal रिसेसिव का, जिसका एग्जाम्पल हो गया sickle cell anemia. तो याद रखोगे, देखो मैंने यहाँ लिख रखा है, ये बहुत सारे एग्जाम्पल्स ऐसे होते हैं लेकिन मेन यही है। तो याद रखोगे autosomal डोमिनेंट में याद रखोगे एम डी, एम डी मतलब मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी, autosomal रिसेसिव में याद रखोगे दो, sickle cell anaemia and thalassemia याद रहेगा। एक्स लिंक्ड रिसेसिव में याद रखोगे hemophilia, और एक्स लिंक्ड डोमिनेंट में याद रखोगे रेट सिंड्रोम। ये सारे एग्जाम्पल्स याद रखोगे, NEET में ये पूछे जा सकते हैं। इनके अलावा बाकी को याद रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ तक समझ गए? अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो पहला जो हमारा डिजीज़ आता है वो आता है hemophilia. तो hemophilia देखो, सबसे पहली बात आपको hemophilia में ये जान लो इसमें होता क्या है। कभी भी कोई भी genetic डिजीज़ पढ़ो तो सबसे पहले देखो कि ये हो क्यों रही है, क्या chromosome का दिक्कत आ रहा है या क्या किस जीन का दिक्कत आ रहा है। तो hemophilia जो आपका डिजीज़ है ये एक एक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज़ है, एक्स लिंक्ड रिसेसिव, कोई दिक्कत। अब एक्स लिंक्ड रिसेसिव कहने का मतलब क्या है कि ये डिजीज़ फीमेल्स में नहीं होगी। फीमेल्स में क्यों नहीं होगी, तो इसका रीज़न देखो। रिसेसिव डिजीज़ है तो हमने पढ़ रखा है कि रिसेसिव ट्रेट कब एक्सप्रेस होता है। रिसेसिव ट्रेट तभी एक्सप्रेस होगा जब वो होमोजाइगस कंडीशन में होगा। जैसे याद करो हमने जब टॉल और शॉर्ट पढ़ा था तो मैंने बताया था ना कि होमोजाइगस कंडीशन जब होगा तभी प्लांट ड्वार्फ होगा, पढ़ा था हमने। अगर हेट्रोजाइगस होगा तो क्या होगा जल्दी बता दो, टॉल या ड्वार्फ? हेट्रोजाइगस में हमेशा डोमिनेंट ट्रेट एक्सप्रेस करता था, हमने पढ़ा था। और होमोजाइगस रिसेसिव ट्रेट अगर होगा, होमोजाइगस रिसेसिव अगर जीनोटाइप होगा तभी होमोजाइगस जो है तभी जाके ड्वार्फ बनता था वो, ये हमें पता है। तो सेम वही चीज़ यहाँ पे है, चूंकि ये डिजीज़ एक एक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज़ है, तो देखो मान लो एक फीमेल का है एक्स, एक्स एक्स दो chromosome होगा ना, ये एक्स जो है ये डिजीज्ड है, ये एक्स जो है डिजीज है लेकिन ये डिजीज नहीं है, बात समझे। तो अब क्या है, चूंकि ये हेट्रोजाइगस है, चूंकि ये हेट्रोजाइगस है, हम याद करो टी कैपिटल टी और स्मॉल टी, अगर हेट्रोजाइगस होगा तो कौन सा एक्सप्रेस होगा, डोमिनेंट या रिसेसिव?
एक्सेलेंट, डोमिनेंट एक्सप्रेस होगा। तो यहाँ पे डोमिनेंट क्या है? यहाँ पे डोमिनेंट ये है कि उसको बीमारी नहीं होगी। बात समझ गए? तो हेट्रोजाइगस में कभी भी उसको बीमारी नहीं होने वाली है। अगर आपका डिफरेंट जीन्स है, डिफरेंट क्रोमोसोम्स है, तो बीमारी उसको नहीं होगी। वही बात करो अगर मेल्स की, मेल में क्या होता है, इकलौता एक्स क्रोमोसोम है और एक वाई है। अगर ये एक्स किसी भी तरह इफेक्टेड हो गया तो मेल को बीमारी होगी, होगी या नहीं होगी? यानी इस मेल की अगर मदर में, मदर इसकी कैरियर हो, कैरियर कहने, कहने का मतलब क्या होगा कि उस मदर का एक एक्स नॉर्मल है, दूसरा एक्स एबनॉर्मल है। अगर एक्स, अगर उसकी मदर कैरियर होगी तो बच्चे में डिजीज़ होने के चांसेस होंगे। तो ये डिजीज़ जो है वो मदर्स टू चाइल्ड आता है, यानी बच्चे माँ से बच्चे में आता है। तो ये डिजीज़ क्या है, फीमेल टू मेल जाता है, हमने पढ़ लिया ये। इसमें, इस डिजीज़ में होता क्या है, एक प्रोटीन होता है जो कोगुलेशन कैस्केड में पार्टिसिपेट करता है, जो हमारे ब्लड को क्लॉट करने में हेल्प करता है, उसमें म्यूटेशन हो जाता है, उसमें प्रॉब्लम आ जाती है, वो एबनॉर्मल हो जाता है, जिस वजह से इतनी सारी कहानी होती है। अब चूंकि वो ब्लड कोगुलेट नहीं कर पाएगा तो छोटा सा भी कट अगर होगा उस बच्चे को तो वो कट जो है ब्लीड करते रहेगा। बहुत सारे पेशेंट मैंने देखे हैं, छोटा सा कट होता है लेकिन वो ब्लीड करते रहता है काफ़ी देर तक। बात समझ में आई? तो सोचो बहुत बड़ी बीमारी है, बहुत प्रॉब्लम वाली है। फीमेल भी इफेक्ट हो सकती है। कब हो सकती है ये फीमेल? कब इफेक्ट होगी? जब उसके फादर और मदर दोनों में, यानी उसके फादर में भी एक्स डिजीज़ हो, है ना, और उसके मदर में, उसकी मदर भी कैरियर हो, तो चांसेस बन सकते हैं कि एक्स एक्स होमोजाइगस हो और एक्स एक्स होमोजाइगस होगा, तब ये रिसेसिव ट्रेट उसमें एक्सप्रेस होगा। तो फीमेल कैरियर बन सकती है, ऐसा नहीं है नहीं बन सकती है, लेकिन कब बन सकती है? Female can be affected if, only if उसकी जो माँ हो वो कैरियर हो और उसका पिता जो हो वो डिजीज हो, तभी ये डिजीज जो है फीमेल में होगी। और ये डिजीज़ क्वीन विक्टोरिया की फैमिली में रन करती है, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे। तो hemophilia समझ में आ गया। तो नेक्स्ट डिजीज हम आते हैं sickle cell anemia. तो sickle cell anemia में ध्यान दोगे, ये एक autosomal रिसेसिव डिजीज है, यानी इसको मेल फीमेल से लेना देना नहीं है। अब autosomal रिसेसिव डिजीज है तो इसमें होता क्या है, हीमोग्लोबिन का दिक्कत आता है। क्या दिक्कत आता है? तो देखो, जो हमारा हीमोग्लोबिन है उसका जो जीन है वो एच बी एस और एच बी एस होता है। अरे बस एच बी ए होता है, sorry H B A A haemoglobin बनाता है। पता है, पढ़ोगे आगे आओगे MBBS में तो बहुत डिटेल में पढ़ना ही है। तो होता क्या है, ये भी एक रिसेसिव डिजीज है। तो जब तक एच बी एस, एस का मतलब सिक्कल, जब तक एच बी एस और एच बी एस का कॉम्बिनेशन नहीं आएगा तब तक डिजीज नहीं होगी, क्योंकि रिसेसिव ट्रेट हमेशा होमोजाइगस रिसेसिव जब तक नहीं होगा तब तक वो रिसेसिव ट्रेट एक्सप्रेस नहीं होता है। हमने पढ़ रखा है, जब तक होमोजाइगस रिसेसिव जीनोटाइप नहीं होगा तब तक वो फिनोटाइप एक्सप्रेस नहीं होता है, ये हमें पता है अच्छी तरह से। और अगर हेट्रोजाइगस होगा तब वो कैरियर हो सकता है सिर्फ, वो डिजीज नहीं है। बात समझ में आ रही है? तो होता क्या है इसमें देखो, इसका नाम है सिकल सेल डिजीज। नाम सिकल इसलिए है क्योंकि इसमें जो आरबीसी का शेप होता है, हमने पढ़ा है आरबीसी का शेप कैसा होता है, बाई कॉनकेव, यानी इस टाइप का, इस टाइप का बाई कॉनकेव। ये कैसा बन रहा है अजीब सा, बाई कॉनकेव। फिर से देखो बाई कॉनकेव, आरबीसी का जो नॉर्मल शेप होता है वो होता है बाई कॉनकेव, ठीक है। लेकिन इस डिजीज में क्या होता है, आरबीसी का शेप सिक्कल की तरह हो जाता है। ऐसा देखा है सबने, सिक्कल एक इंस्ट्रूमेंट ऐसा होता है, देखा है सबने? आरबीसी का शेप जो है वो सिकल की तरह हो जाता है। सिकल की तरह क्यों हो जाता है? क्योंकि जो प्रोटीन है, जो बीटा ग्लोबिन चेन है, मैं पढ़ो पढ़ा है, हमें पता है कि हीमोग्लोबिन में दो चेन होता है, एक अल्फा चेन एक बीटा चेन, मतलब दो टाइप का चेन होता है, अल्फा चेन बीटा चेन। और भी टाइप्स होता है लेकिन वो पढ़ना नहीं है हमें, फीटल का अलग होता है, सब अलग है, वो पढ़ना नहीं है। तुम्हें यही पढ़ना है कि जो हीमोग्लोबिन है उसमें दो इंपॉर्टेंट चेन है, alpha chain and beta chain. होता क्या है इसमें कि बीटा चेन में आगे नेक्स्ट चैप्टर जो मोलिकुलर बेसिस है ना उसमें पढ़ेंगे हम लोग, और तुम लोग को पता भी होगा कि बीटा चेन में क्या होता है। ये नॉर्मल प्रोसेस क्या है कि जो अमाइनो एसिड है वो कोड करते हैं, जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं वो कोड करते हैं अमाइनो एसिड के लिए, और वो अमाइनो एसिड प्रोटीन बनता है, और वो प्रोटीन हमारे बॉडी का सारा काम करता है। उसी तरीके से जो बीटा ग्लोबिन है, ग्लोबिन नाम से ही लग रहा है कि प्रोटीन होगा, हीमोग्लोबिन का जो बीटा ग्लोबिन चेन है उसमें दिक्कत आ जाती है। उसमें दिक्कत क्या आती है तो देखो, उसमें दिक्कत यह आ जाती है, ये देखो ये नॉर्मल ही नॉर्मल आरबीसी लग रहा है बाइकनकेव, और ये लग रहा है सिकल की तरह। उसमें दिक्कत क्या आ जाती है कि एक कोड होता है जी ए जी, ये मैं आगे पढ़ाऊंगा, एक कोड होता है जी ए जी, अभी बस सुन लो, एक कोड होता है जी ए जी, जी ए जी जो है रिप्लेस्ड हो जाता है जी यू जी से। देखो यहाँ जी ओ जी हो गया, जी ए जी जो है जी यू जी से रिप्लेस हो जाता है, और जी ए जी कोड करता था ग्लूटामिक एसिड के लिए, लेकिन अब चूंकि कोड जी यू जी कर रहा है, ये जी ओ जी कोड करता है वैलीन के लिए, तो जहाँ पे ग्लूटामिक एसिड होना चाहिए था वहाँ पे आ जाएगा वैलीन, और जहाँ पे ग्लूटामिक एसिड आता आना चाहिए वहाँ पे अगर वैलीन आ जाएगा तो ये आरबीसी जैसे ही लो ऑक्सीजन टेंशन में जाएगा ये बेचारा सिक्कल के शेप में हो जाएगा। ये क्यों होगा हम लोग आगे के चैप्टर्स में पढ़ने वाले हैं। अभी के लिए बस इतना याद रखना है कि जी ए जी से जी you ji replace हो जाता है कहाँ पे, बीटा हीमोग्लोबिन के सिक्स्थ कोडोन पे, सिक्स्थ, सिक्स्थ नंबर पे। देखो यहाँ लिखा हुआ one two three four five six, six number पे ग्लूटामिक एसिड के बदले क्या आ जाता है वैलिन। क्यों आ जाता है ग्लूटामिक एसिड के बदले वैलिन? क्योंकि जी ए जी के बदले आ जाता है जी यू जी. बात समझ में आ रही है सबको? तो sickle cell anemia में यही याद रखना है कि homozygous H B S H B S अगर होगा तब डिजीज होगी, क्योंकि ये रिसेसिव ट्रेट है। अगर हेट्रोजाइगस कंडीशन होगा तो उसको हम बोलते हैं सिकल सेल ट्रेट, जैसे कैरियर बोलते हैं ना वैसे ही सिकल सेल ट्रेट। और जैसे ही लो ऑक्सीजन टेंशन में ये जाएगा वैसे ही सिकलिंग हो जाएगा आरबीसी का। नेक्स्ट जो डिजीज आता है वो आता है phenyketonuria. Phenyketonuria के बारे में भी जैसे मैंने बताया, सबसे पहले आपको याद रखना ये ऑटोसोमल डोमिनेंट है या रिसेसिव है। तो ये भी एक ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट है। ये क्या है? एक ऑटोसोमल रिसेसिव है। ये एक इनबॉर्न एरर है मेटाबॉलिज्म का। बच्चा जब पैदा होता है तो बीमारी लेके पैदा होता है। इसमें क्या होता है देखो नाम से ही क्लियर है, फिनाइल केटोनूरिया। फिनाइल कोई कंपाउंड, कीटोन उसका रिंग, कीटोन ग्रुप होगा, यूरिया मतलब यूरिन में, यूरिन में से ये एक्सक्रीट होता है। इतना तो क्लियर हो गया इसके नाम से फिनाइल केटोनूरिया। इसमें होता क्या है हमारे बॉडी में फिनाइल एलानिन जो है वो कन्वर्ट होता है टायरोसिन में। हमारे बॉडी के अंदर होता क्या है कि फिनाइल एलानिन कन्वर्ट होता है टायरोसिन, और टायरोसिन एक अमाइनो एसिड है जो बहुत यूजफुल है, बायोमोलिक्यूल्स में पढ़ रखा है हमने। टायरोसिन जो है बहुत यूजफुल अमाइनो एसिड है। क्या क्या यूज़ है सोच के बताओ, मन में सोच के रखो।
फिनाइल एलानिन से टायरोसिन बनता है और टायरोसिन बहुत ज़रूरी है हमारे बॉडी के लिए। किसी कारण से अब ये टायरोसिन अगर नहीं बन पाया, ये टायरोसिन मेलानिन भी बनाता है, स्किन का पिगमेंटेशन वगैरह भी इसी से होता है, किसी कारण से अगर ये टायरोसिन जो है नहीं बना पाया फिनाइल एलानिन तो, तो क्या होगा, फिनाइल एलानिन हमारे बॉडी में डिपॉजिट होने लगेगा, फिनाइल एलानिन कन्वर्ट होगा फिनाइल पायरुविक एसिड में, और ये जाके इफेक्ट करेगा हमारे ब्रेन को, और ब्रेन को अगर इफेक्ट होगा तो मेंटल रिटार्डेशन, बच्चा जो है सुस्त हो जाएगा दिमाग से, बोलता है दिमागी तौर पे हिल गया है थोड़ा सा, वैसा हो जाएगा। तो और यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट होता है, ये बताया ही था मैंने। तो वो कौन सा एंजाइम है जिसकी डेफिशिएंसी से ये बीमारी होती है, तो उस उस एंजाइम का नाम है फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज। तो ये डिजीज़ कैसी है, तो ऑटोसोमल रिसेसिव। कौन सा एंजाइम का डेफिशिएंसी होता है, तो phenyl alanine hydroxylase. Mental retardation कराता है और यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट होता है। एक दो डिसऑर्डर्स और है, जैसे कि आ जाइए colour blindness पे। तो colour blindness में याद क्या रखना है आपको कि ये एक सेक्स लिंक्ड रिसेसिव है, ये भी एक एक्स लिंक्ड डिजीज है, X linked recessive. X linked recessive है यानी इसका किसकी तरह हो गया, कौन सा डिजीज हमने पढ़ा अभी एक्स लिंक्ड रिसेसिव, hemophilia की तरह। इसका पूरा जो पेडिग्री चलेगा वो hemophilia की तरह चलेगा। हमने पढ़ा था कि hemophilia मेल्स में होता है, फीमेल्स में नहीं होता है, हमने पढ़ा था। सेम उसी तरह, मतलब रेयर है, सेम उसी तरह देखो hemophilia sorry colour blindness male में आठ परसेंट होता है और फीमेल में सिर्फ पॉइंट पॉइंट फोर परसेंट है, यानी मेल्स में ये भी ज़्यादा हो रहा है। दूसरी बात, colour blindness नाम से ये कि उसको उस कलर को देखने में दिक्कत आएगी। तो हमने पढ़ा है कि तीन प्रिंसिपल कलर्स के, के ती, तीन प्रिंसिपल कलर होते हैं हमारे आई के, कौन कौन सा, ब्लू, ग्रीन, रेड, ये तीन मेन कलर होते हैं हमारे। इन तीन कलर में रेड और ग्रीन जो है उनके लिए कोड करता है एक्स क्रोमोसोम। बात समझ में आ रही है, रेड और ग्रीन के लिए कोड करता है एक्स क्रोमोसोम। और हमने पढ़ा कि कलर विजन कोन्स का काम है, तो हर कलर के लिए हमारे आई में अलग अलग कोन प्रेजेंट है। जैसे रेड कलर के लिए रेड कोन प्रेजेंट है, ग्रीन कलर के लिए ग्रीन कोन प्रेजेंट है। तो इसमें होता क्या है कि वो उन कोन्स में डिफेक्ट आ जाता है, क्योंकि म्यूटेशन होने की वजह से कोन्स में डिफेक्ट आ जाता है, जिससे ये दिक्कत आएगी। तो बस जानना ये है कि मेल्स में ये आठ परसेंट होता है, फीमेल में पॉइंट फोर परसेंट होता है। याद रहेगा, जल्दी बताओ क्यों होगा, हमने ये पढ़ रखा है, वहीं पे सारी कहानी वही है, समझ गए। अब आ गया हो thalessemia. तो thalessemia भी एक डिजीज़ है ब्लड से रिलेटेड। thalessemia में अब देखो होता क्या है, बहुत सिंपल है, ध्यान से समझो। thalessemia एक autosomal linked recessive blood disease है, मतलब autosomal लिंक्ड रिसेसिव है, autosomal रिसेसिव है, यानी किसकी तरह हो गया, sickle cell anemia की तरह। इसका जो इनहेरिटेंस होगा वो होगा sickle cell anemia की तरह। बात समझ रहे हो। इसमें क्या होता है, मैंने बताया था जो हीमोग्लोबिन का दो चेन होता है, मैंने बताया ना, एक अल्फा चेन एक बीटा चेन। हीमोग्लोबिन का कितना चेन है, एक अल्फा चेन एक बीटा चेन। इस डिजीज़ में क्या होता है, प्रॉब्लम होती है कि हीमोग्लोबिन बन ही नहीं पाता है ढंग से। हमने पढ़ा था ना sickle cell anemia में कि हीमोग्लोबिन बनता है लेकिन डिफेक्टिव बनता है, यहाँ पे हीमोग्लोबिन बन ही नहीं पाता है। बात समझ में समझ रहे हो तुम लोग, यहाँ पे हीमोग्लोबिन बन ही नहीं पाता है ढंग से, और जौन सा हीमोग्लोबिन ढंग से बन नहीं पाएगा वो हुआ है thalessemia का टाइप। जैसे thalessemia दो तरह का होता है, thalessemia ए और thalessemia बी।
thalessemia ए कहने का मतलब हुआ जिसमें अल्फा ग्लोबिन चेन जो है वो ना बन पाए, ढंग से ना बन पाए। और thalessemia बी कहने का मतलब जिसमें बीटा ग्लोबिन चेन ढंग से ना बन पाए। समझ रहे हो कि नहीं? बहुत आसान चीज़ है। Thalassemia A, thalassemia B. A जिसमें अल्फा चेन ना बन पाए, बी जिसमें बीटा चेन ना बन पाए। और इनहेरिटेंस पैटर्न तो जो मैंने बता रखा है सिकल सेल के लिए वही सेम यहाँ काम करने वाला है। अब थोड़ा जीन्स के बारे में जान लो कि कौन सा जीन करता है ये। तो सिंपल thalessemia ए का पहले मैं बता देता हूँ। thalessemia ए से रिलेटेड दो जीन्स है, एच बी ए वन और एच बी ए टू। तो नाम से ही है, एच बी मतलब हीमोग्लोबिन, ई से अल्फा चेन। तो अल्फा चेन का डेफिशिएंसी अगर होगा तो उसको बोलेंगे thalessemia ए। तो जो जीन हुआ उसका नाम बहुत आसान है, H B A one, H B A two, simple. तो thalessemia ए के लिए कौन सा जीन काम करेगा? तो एच बी ए वन और H B A two. H B का मतलब हीमोग्लोबिन, ए का मतलब अल्फा चेन। समझ रहे हो? समझ रहे हो कि नहीं? तो thalessemia ए के लिए कौन कौन सा काम करेगा? तो एच बी ए वन और एच बी ए टू। ये कौन से chromosome पे होता है? तो सोलह chromosome पे। याद रखोगे, thalessemia ए सोलह chromosome, thalessemia बी ग्यारह chromosome, ए सोलह बी ग्यारह। ये NEET में आ सकता है बाबू, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, NEET में निश्चित पूछा जाएगा ये। ए के लिए याद रखोगे सोलह, बी के लिए याद रखोगे ग्यारह। तो thalessemia ए के लिए दो जीन्स थे क्या, एच बी ए वन और एच बी ए टू। और thalessemia बी के लिए सिंपल, जो बीटा चेन याद है सिकल सेल वाला, इसमें क्या होगा कि बीटा चेन बन नहीं पाएगा ढंग से, और इसके लिए जो जीन होगा उसका नाम है सिंपल एच बी बी, यानी, यानी हीमोग्लोबिन बी। तो सिंपल समझ जाओगे आराम से। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कौन सा जीन जो है thalessemia बी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो बहुत आसानी से बता सकते हो। कौन सा जीन thalessemia ए के लिए है, बहुत आसानी से बता सकते हो। कौन सा chromosome thalessemia ए के लिए बता सकते हो। कौन सा chromosome thalessemia बी के लिए बता सकते हो। thalessemia का मोड ऑफ इनहेरिटेंस क्या है बता सकते हो। तो thalessemia खत्म होते ही हम आ, मेरा मेंडेल जो हमारा सेक्शन था mendelian disorder का वो कंप्लीट हुआ। क्या डिफरेंस है sickle cell anemia और thalessemia में, जल्दी बताओ, सोच के रखो क्या डिफरेंस है sickle cell anemia. मैंने बताया भी है, इस वीडियो को दोबारा देखोगे तो पता भी चल जाएगा कि क्या डिफरेंस है। जैसे ही खत्म होता है हमारा सेक्शन mendelian disorder पे, तो नेक्स्ट जो डिसऑर्डर आता है वो chromosomal disorder. तो chromosomal disorder में मैं जल्दी में थोड़ा बताता हूँ इसको। chromosomal disorders में सिर्फ तीन एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं। क्या क्या? down syndrome, klinefelter syndrome और Turner syndrome. Down syndrome, Klinefelter syndrome and Turner syndrome. बहुत सिंपल है ये भी। down syndrome का नाम डाउन क्यों पड़ा? पहला क्वेश्चन जल्दी बताओ, डाउन का नाम डाउन क्यों पड़ा? क्यों? हमेशा ये सुस्त रहता था इसलिए डाउन का नाम डाउन क्यों पड़ा? डाउन का नाम डाउन इसलिए पड़ा क्योंकि इसको जो डिस्क्राइब किया था उसका नाम था लैंगडन डाउन, इसी के नाम पे इसका नाम पड़ गया down syndrome. इसमें होता क्या है, chromosome नंबर जो 21 है उसका ट्राइजोमी हो जाता है। मतलब नॉर्मली किसी भी इंसान में एक chromosome का दो पेयर होता है, हमने पढ़ा है। हमारा chromosome कितना है, 23 पेयर। एक पेयर आता है हमारे मदर से, एक पेयर आता है हमारे फादर से। तो down syndrome में क्या होता है, chromosome नंबर 21, डायग्राम में देखो ध्यान से, chromosome नंबर 21 ये वाला जो है, chromosome 21 पे देखो, इसके पास दो chromosome है, इसके पास दो क्रोमोसोम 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 है, लेकिन इसके पास, ध्यान से देखो, इसके पास तो तीन क्रोमोसोम है। इसी को हम बोलते हैं trisomy of chromosome number 21। एक एक्स्ट्रा कॉपी आ जाता है इसके पास क्रोमोसोम नंबर 21 का, और इस एक्स्ट्रा कॉपी आने की वजह से कितना दिक्कत इसको आता है देखो। ये जो बच्चा होगा इसका फ्यूरोड टंग होगा, पार्शियली ओपन माउथ होगा, पाम क्रीज, ये सारे feature, broad face, big wrinkle tongue, congenital heart disease होगी, मेंटल रिटार्डेशन होगा, पाम क्रीज, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है down syndrome में। तो down syndrome के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अगर कुछ आता है तो इसके फीचर्स और लैंगडन डाउन ने डिस्क्राइब किया और ट्राइजोमी 21, इतना याद रखोगे तो NEET का क्वेश्चन निकल जाएगा। दूसरा आता है क्लिनीफेल्टर्स में। तो क्लिनीफेल्टर्स में याद रखोगे कि एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम आ जाता है। क्या होता है? एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम आ जाता है। सपोज कोई मेल है जिसमें क्रोमोसोम है एक्स वाई, यही तो होता है मेल का। अब इसमें गलती से अगर एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम आ जाए एबनॉर्मली तो उसको बोलते हैं klinefelter syndrome. पहला क्वेश्चन klinefelter syndrome से ये आता है कि इसमें होता क्या है, तो होता क्या है तो आप समझ गए ट्राइजोमी हो जाता है इसमें। ट्राइजोमी कैसे होता है? कैसे होता है कि एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम आ गया, समझ गए, तो एक्स एक्स वाई फीचर आ गया। दूसरा इससे क्वेश्चन आता है कि ये जो अफेक्टेड इंडिविजुअल है ये मेल है या फीमेल है, तो आप आसानी से बता सकते हो ये जो अफेक्टेड इंडिविजुअल है वो क्या है, एक्स वाई मतलब मेल है। मेल है लेकिन इसमें एक्स क्रोमोसोम एक्स्ट्रा आ गया, मतलब कुछ फीमेल का भी फीचर आएगा। तो वो कौन सा फीमेल का फीचर आता है, तो वो फीचर आता है गायनेकोमेजिया। मेस्टिया लिखते हैं लेकिन पढ़ते इसको मेजिया है। गायनेकोमेजिया, गायनेकोमेजिया का मतलब क्या होता है, development of breast, enlargement of breast. जैसा फीमेल में ब्रेस्ट होता है मेल में वैसा ब्रेस्ट एनलार्ज हो जाता है। देखो इस डायग्राम को, ये मेल है लेकिन इसका ब्रेस्ट एनलार्ज कर गया है, तो ये एग्जाम्पल है किसका, किसका, klinefelter syndrome का। Easy. Next question, Turner syndrome. Turner syndrome में याद रखोगे आप, इसमें क्या होता है, जैसे उसमें एक एक्स क्रोमोसोम ऐड हो रहा था, इसमें एक एक्स क्रोमोसोम का लॉस हो जाता है। तो लॉस होने की वजह से क्या हो जाएगा, फीमेल में नॉर्मली एक्स और एक्स होता है, होता है, लेकिन लॉस होने के बाद जब ये लॉस हो जाता है एक एक्स, एक एक्स क्रोमोसोम, तो फीमेल में बचता है एक्स और जीरो। अब एक एक्स अगर लॉस हो जाएगा तो उसका जो भी फीमेल का करेक्टर, जो भी फीमेल का करेक्टर है उसमें डेफिशिएंसी आएगी, सिंपल है। उस डेफिशिएंसी आने की वजह से क्या होता है कि उसका ओवरी रूडिमेंट्री होगा, है ना, और जो भी सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स है वो नहीं होंगे। अब देखो तुम इस डायग्राम में, ये एक फीमेल है, ये एक फीमेल है, लेकिन इस फीमेल के साथ प्रॉब्लम क्या है कि इसका ओवरी रूडिमेंट्री है और गुड। अब एक चीज़ और जान लो कि ये दो, जो भी दोनों चीज़ें हमने पढ़ी, क्लिनीफेल्टर और टर्नर, ये दोनों एक्स लिंक्ड हैं, दोनों स्टेराइल होता है, दोनों स्टेराइल है। क्या है? स्टेराइल, मतलब दोनों बच्चे पैदा नहीं कर सकते हैं। बात समझ में आई? क्यों नहीं कर सकते हैं? तो सिंपल एक्स एक्स वाई और एक्स ओ याद रखोगे। मुझे लगता है देखो आज का जो सेक्शन था ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है NEET के लिए, और मैंने थोड़ा जल्दी में इसको इसलिए बताया है क्योंकि ज़्यादा टाइम वेस्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं। ये टॉपिक्स अगर आपका बेसिक्स स्ट्रांग है तो बिल्कुल कुछ इसमें सोचने की बात नहीं, सीधे क्वेश्चन आएगा और सीधे आपको आंसर मार्क करना है। तो कितना सिंपल है देखो, thalessemia उतना ही सिंपल है, sickle cell anemia उतना ही सिंपल है। और पीएचडी नहीं करनी है, सबसे पहली बात, अपन को यहाँ पीएचडी नहीं करना है, हम लोग यहाँ पीएचडी करने के लिए नहीं आए हैं।
नीट क्रैक करना है। और नीट क्रैक करता है स्मार्टली पढ़ने से। नीट क्रैक ऐसा नहीं है कि सिर्फ पढ़ते रहने से नीट क्रैक नहीं होने वाला है। नीट क्रैक करने का सबसे पहला प्रिंसिपल है कि आपको स्मार्टली पढ़ना है, ठीक से मेहनत करनी है। सिर्फ मेहनत करने से नीट नहीं निकलेगा, मेहनत सही डायरेक्शन में होनी चाहिए, तभी जाके आपका नीट निकलेगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा और ज़्यादा वीडियोस बनाऊं। अगर तुम लोग को ये कंटेंट पसंद आ रहा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, ताकि मैं और ज़्यादा मोटिवेटेड हूँ और, और ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो बनाऊँ। और थैंक यू।